कुंभ राशि, गलत काम का गलत ही नतीजा मिलेगा। अब जो होगा उसे आप खुद सह नहीं पाओगे। दोस्तों आज का वीडियो कुछ अलग से टॉपिक पर होने वाला है, क्योंकि आज से जो कि आने वाले दिन हैं उनमें आपके गलत काम के गलत नतीजे जो कि दिख सकते हैं। दोस्तों इस दुनिया का रूल ही है, अगर आप सही कार्य करते रहेंगे, ईमानदारी के साथ कार्य करते रहेंगे तो आपको सफलता मिलेगी, उससे प्रॉफिट भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत समय लग सकता है। अगर आप गलत काम करेंगे, गलत काम से कम समय में बहुत ज़्यादा पैसा मिल सकता है, लेकिन उससे आगे जाकर नुकसान भी सहना पड़ सकता है। 2 नंबर का काम आपको तो पता है, 2 नंबर के काम में कम समय में ज़्यादा पैसा मिलता है, लेकिन आप किसी मामले में अटक गए तो पूरी आपकी ज़िंदगी ही खराब हो जाती है। तो इस तरह से आपको आने वाले दिन में कुछ प्रॉब्लम सहना पड़ सकता है। तो पूरे विस्तार से आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करेगा, अंत तक जरूर देखिएगा। और हमारे चैनल trending rashifal पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। और साथ ही भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलेगा। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट बातें कैसे रहेगी उसके बारे में। दोस्तों आप खुद को ऊर्जा से सराबोर महसूस करेंगे। इस ऊर्जा का प्रयोग कामकाज में करें, क्योंकि जो भी ऊर्जा है उसे आप ऐसे खाली बैठ के उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इससे आपको नुकसान हो सकता है। यानी कि जो भी अब ऊर्जा है, अब जवानी जो भी है, वह काम करके बड़ी सफलता हासिल करके बड़ा पैसा कमा सकते हैं। यानी कि इस ऊर्जा का अभी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाद में अगर आप बूढ़े होंगे तो आपको कोई ऊर्जा नहीं मिलेगी, आप कोई भी कार्य नहीं कर पाएंगे। जमीन जायदाद से संबंधित क्षेत्र में आपको लाभ हो सकता है। यानी कि आपने पिछले कुछ दिनों जमीन जायदाद कोई प्रॉपर्टी लेके खरीद रखी थी, उसकी जो कि अब रेट बढ़ चुकी है। इससे देखकर आपको एहसास होगा कि आपको लाभ हो रहा है, आप प्रॉफिट में हैं। सामाजिक कार्यों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, लेकिन लव लाइफ में आपको निराशा हाथ लग सकती है, क्योंकि आप अपने लवर के साथ थोड़ा बहुत झगड़ा कर चुके हैं या फिर करने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में वरिष्ठों का दबाव और घर में अनबन के चलते आपको तनाव का सामना करना पड़ सकता है, जो काम में आपकी एकाग्रता को भंग करेगा। इस बात को जरा ध्यान में दीजिएगा, ध्यान रखिएगा। घर वालों में घर का माहौल अगर अच्छा रहेगा, घर में शांति रहेगी, तो ही आप अपने कार्यक्षेत्र में एकाग्रता के साथ काम कर सकते हैं। अगर घर में ही कोई तनाव है, कोई परेशानी है, अनबन चलती रहती है, तो इसके चलते आपका प्रभाव काम पर पड़ेगा और आप काम में अच्छा काम नहीं कर पाएंगे। इससे आपकी नौकरी भी छूटने की शंका जताई जा रही है, बताई जा रही है। इसलिए कोई भी अनबन हो, कोई भी घर में जो कि माहौल खराब हो, तो भी कार्य क्षेत्र में आप दिमाग खुला रख कर कार्य करेगा। नए अवसर मिलेंगे जिसको हाथ से नहीं जाने देना है, जिसको पकड़ कर रखना है। तो चलिए अब बात करते हैं आपके लिए सामान्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, बेहतर जिंदगी के लिए अपनी सेहत और व्यक्तित्व में सुधार लाने की कोशिश करें। आपको अपनी संतान की वजह से आर्थिक लाभ होने की संभावना नजर आ रही है। इससे आपको काफी खुशी भी होगी। पारिवारिक सदस्यों के साथ सुकून भरे और शांत दिन का लुत्फ लें। अगर लोग परेशानियों के साथ आपके पास आए तो उन्हें नजरअंदाज करें और उन्हें अपनी मानसिक शांति भंग ना करने दें। उदास ना हो। कभी कभी विफल होना कोई खराब बात नहीं है, यानी कि किसी क्षेत्र में, किसी कार्य में अगर आपको असफलता हाथ लगे तो निराश बिल्कुल भी ना हो। असफलता यह सफलता की पहली सीढ़ी है। जितनी बार आप असफलता होंगे उतना उसमें ज्यादा सीखेंगे, उससे आपको कभी ना कभी एक दिन सफलता होने का राज पता ही चल जाएगा। वह तो जिंदगी की खूबसूरती है। आपको याद रखने की जरूरत है कि भगवान उसी की मदद करता है जो खुद अपनी मदद करता है। लोगों की दखल अंदाजी वैवाहिक जीवन में परेशानी खड़ी कर सकती है। ऑफिस में बहुत ज्यादा काम होने की वजह से आपको आंखों से जुड़ी परेशानी हो सकती है। दोस्तों, आप बात करते हैं कि आपके लिए लव राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। अगर आप अकेले माता या पिता हैं और अपने बच्चों के लिए पार्टनर की खोज में हैं तो सफल हो सकता है। यूं तो आप इस मोर्चे पर नाकाम रहे हैं, पर अंत में आपको अनुकूल पार्टनर मिल ही जाएगा। आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिनका अपने माता पिता से परिचय कराने में आपको कोई संकोच नहीं होगा। आपकी पसंद पर आपसे भी ज्यादा आपके अभिभावक खुश होंगे, क्योंकि वह पार्टनर आपके साथ साथ आपके घर वालों की भी खातिर करता है। आप इस रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं और शादी की तैयारी भी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपके लिए धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। अगर आप व्यापार में हैं तो पाएंगे कि इन दिनों आपके माल की बिक्री का ग्राफ तेजी से ऊपर जा रहा है और ऐसा ही होता रहेगा। इस ग्राफ को देखकर ज़्यादा खुश मत होएगा। अगर इस ग्राफ की वजह से, इस ग्राफ को देखकर, अपनी बिक्री को देखकर अगर आप अपना खर्चा बढ़ाएंगे तो इससे नुकसान तो होना तय है। जितना प्रॉफिट हो रहा है उसे फिर से अपने व्यवसाय को बढ़ाने में री इन्वेस्ट करेगा। इससे जाकर आपका व्यवसाय तो बढ़ेगा ही, प्रॉफिट भी बढ़ेगा, साथ ही आपके व्यवसाय में और भी कर्मचारी जुड़ जाएंगे, उनके भी घर अच्छे खासे चलते रहेंगे।
अपने काम की गुणवत्ता बनाए रखेगा, आपको लाभ होगा। आपके इस प्रदर्शन से आपके बड़े अधिकारी भी आपके कायल हो रहे हैं। जो लोग व्यापार में हैं उन्हें कोई बड़ा आर्थिक लाभ मिलने वाला है। साथ ही आपकी साख भी कायम होने वाली है और आप जो कि अपनी कंपनी की अच्छी तरक्की भी देख सकते हैं। इस बदलाव का अपने काम की जगह पर सकारात्मक उपयोग कीजिएगा। इसके लिए नए संपर्कों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपके लिए करियर राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। अधीनस्थ कर्मचारियों को संभालना किसी चुनौतियों से कम नहीं है, लेकिन आप कार्यस्थल पर मुश्किल परिस्थितियों को आसानी से संभालेंगे। अच्छा टीम वर्क और अच्छे टीम के सदस्य काम को समय पर खत्म करने में आपकी मदद करेंगे। आप अपने कार्यस्थल को तकनीकी तौर से भी अच्छा बनाने की कोशिश कर सकते हैं। आपके द्वारा जल्द ही लिए गए किसी निर्णय से आपको लाभ हो सकता है। आप अपने कार्यस्थल में बहुत व्यस्त रहेंगे। आपको खुद को बदलते समय के साथ साथ बदलने की तैयार कर लेनी चाहिए। लेकिन आपके लिए शुभ समाचार यह है कि आपकी असीमित ऊर्जा और साथ ही आपकी कड़ी मेहनत आपको सफलता दिलाने में मदद कर सकती है। आखिर में आपके लिए स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में भी जान लेते हैं। आप ज़्यादा ऊर्जावान रहेंगे, आप राहत की सांस लेंगे और अच्छा भी महसूस करेंगे। हाल ही में आई समस्या गंभीर नहीं बनेगी, इसलिए अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखिएगा। आपको सेहत को लेकर सावधानी बरतने और नियमित व्यायाम करने की आवश्यकता है। ज़्यादा मेहनत वाली व्यायाम करें ताकि आपका पसीना निकले। अपना ध्यान व्यायाम में लगाएं, इससे आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। हो सकता है शुरुआत में आप थकावट महसूस करें, मगर बाद में आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी सेहत बेहतर हो रही है। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका राशिफल रहने वाला है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करेगा, दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।